हेलो स्टूरेंट्स वल्कम अगें टू लांड वृद्धी तीमन आज हम करने वाले हैं नाइन्थ क्लास की पॉलिटी का अंतिम वीडियो जिसमें हम जो पंचायती राजवेवस्ता पढ़ चुके हैं आज हम करेंगे स्थानिय सौशासन से सम्धे सभी प्रेशन और क्लास की पॉलिटी स्टार्ट करेंगे तो देखिए आप वीडियो जो है नहीं शेयर करते हैं और नहीं वीडियो पूरा देखते हैं तो यह सभी मुझे पता चल जाता है तो प्लीज वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखिए आपको इसकी एहमें तभी नहीं पता लेकिन एक्जाम टाइम में आपको ना पस्ता न पड़े इसलिए मैं आपसे बार बार कहती हूं वीडियो को अच्छे से देखिए यदि आपको एक्जाम करना है चलिए स्टार्ट करते हैं question 1 है नगर निगम का कारेकाल कितना होता है तो आज हम नगरियो स्टार्ट के बारे में पड़ेंगे जिसमें हम इसे तीन भागों में बाढ़ते हैं नगर पालिका नगर परिशद और नगर निगम एक लाग से कम जनसंख्यावाले नगरिय शेत्र को नगर पालिका कहते हैं उसके बाद एक लाग से पांच लाग तक की जनसंख्यावाले को नगर परिशत कहते हैं और पांच लाग से जो आवव होती है उसे हम कहते हैं नगर निगम नगर निगम का कारेकाल कितना होता है इसका सही अंसर है 5 वर्च नेक्स्ट है कोशियन नमबर 2 74 समविधान संसोधन के अनरूप जिन नगरिये शेत्रों में 5 लाग से अधिक जन्संक्या हो उसे क्या कहेंगे देखिए 74 समविधान संसोधन जिसमें नगरिये स्वशाशन को जोड़ा गया 73 समविधान संसोधन में ग्रामिल स्वशाशन को जोड़ा गया तो यहां 74 सम्विधान संसुधन की अनुरूप जिन नगरी शित्रों में 5 लाग से अधिक जन संक्या है उसे क्या कहेंगे उसे कहेंगे नगर निगम के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को क्या कहते हैं? नगर निगम के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को क्या कहते हैं? आंसर है महापोर कहते हैं नगर निगम के अध्यक्ष को और उप महापोर कहेंगे नगर निगम के उपाध्यक्ष को नगर निगम का प्रथम नागरिक कौन होता है जिस तरीके से देश का प्रथम नागरिक, राष्ट्र का प्रथम नागरिक, राष्ट्र पतिजी होते हैं उसी तरीके से नगर के जो प्रत्वनागरिक होते हैं वो महापोर होते हैं क्योंकि वह क्या होते हैं नगर निगम के अध्यक्ष नगर निगम के महापोर की अनुपस्तिती में सभी कारे संपन किसके द्वारा किये जाते हैं नगर निगम के महापोर की अनुपस्तिती में सभी कारे किसके द्वारा पूरे किये जाते हैं आंसर है उप महापूर जिस तरीके से राष्ट्रपती के अनुपस्तिती में उप राष्ट्रपती सभी कारे समालते हैं इसी तरीके से नगर निगम के यदि अध्यक्ष महापूर उपस्तित ना हो तो सभी कारे कौन समालेंगे उप महापूर नगर निगम के कारेकाल समिती का गठन किसके द्वारा किया जाता है? इसका सही उत्तर है, इसका गठन किया जाता है महापूर, उपमहापूर, परिशद में विपक्ष कानेता, परिशद द्वारा निर्वाचिस सास सदस्यों द्वारा किया जाता है इन साथ सदस्यों में दो महलाएं होती हैं और कारेकारी बदिन सचे भी होता है। नगर निगम अपने कारेओं के लिए आये कहां से जुटाता है। नगर निगम अपने कारेओं के लिए जो इनकम है वो कहां से जुटाता है। जो भी हम पर संपत्ति कर लगता है, पश्चु कर लगता है, व्यवशाय कर लगता है, मनोरंजन कर लगता है, भूमिया भवन पर जो भी किराया लगता है। और सरकार से निश्चित प्राप्त अनुदान ठीक है याद रखिएगा नेक्स्ट है कुशन एट जिसे नगर शेत्र की जनसंग क्या 5 लाग से कम है वह नगर निगम में आता है या नगर परिशद में तो बिल्कुल इसका तो आप जट से आंसर बता ही देंगे कि 5 लाग से य नगर परिशद की अंतरगत आएगा कुशन 9 नगर परिशद का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष कौन होता है देखिए नगर निगम का हमने देखा अध्यक्ष कौन होता है महापोर होता है उपाध्यक्ष उप महापोर होता है अब नगर परिशद का अध्यक्ष होता है सभा और उपाद्यक्ष होगा उप्सभापती ठीक है दोनों को मिलाना नहीं है जब हम बात करेंगे नगर निगम की तो वहाँ पर महापूर अद्यक्ष है और उप्सभापती है और उपाद्यक्ष उप्सभापती है पार्षद का निर्वाचन कैसे होता है इसका अंसर है पार्षद का निर्वाचन प्रत्यक्ष रूप से वयस्क मतादिकार द्वारा गुप्त मतधान से होता है नेक्स्ट है 11 क्या लोगसभा और विधानसभा के सदस्ये नगर परिश्यत के सदस्ये होते हैं अथवा नहीं देखिए ये कुशन बहुत इंपोर्टन रहता है क्योंकि इस तरीके से आपके एक्जाम में पूस लिया जाते हैं क्योंकि हम सोचते हैं कि यह तो लोगसभा और विधानसभा के सदस्ये नहीं होगा तो इसका आंसर है येस लोगसभा और विधानसभा के सदस्ये जो हैं वो नगर परिश्यत के सदस्ये होते हैं एक लाग से कम जनसंख्या वाले संक्रमन कालीन नगरिय शेत्र को क्या कहेंगे तो देखिए यहाँ पर एक वर्ड आया है संक्रमन कालीन नगरिय शेत्र तो आप पिल्कुल परेशान नहों हमें देखना क्या है एक लाग से कम जनसंख्या वाले नगरिय शेत्र की बात कर रहे हैं तो हमें पता है कि वह है क्या है नगरपालिका भारत सरकार यानी केंद्र सरकार द्वारा इस्थानिय समस्याओं के निराकरण हे तो इस्थानिय संस्था के गठन के लिए छावनि बोड अधनियम संसद में कब पारित हुआ तो जो इस्थानिय समस्याएं होती हैं, नगरिय समस्याएं होती हैं, तो उनके निराकरण है तो इस्थानिय संसा के गठन के लिए छाबनी बोड अधिनियम संसद में कप पारित हुआ? तो जो इस्थानिय समस्य हैं उनके निराकरण के लिए 1924 में जावनी बोर्ड अधनियम पारित हुआ Question 14 राजिस्थान में एक मात्र जावनी बोर्ड की स्थापना कहा की गई अब जो बच्चे question answer अच्छे से नहीं कर रहे हैं उनके सामने ये question जो है वो exam में आ जाए तो वो confused हो जाएंगे ये तो हमने पढ़ा ही नहीं ये कहां से आ गया तो सब कुछ book में ही है राजिस्थान में एक मात्र जावनी बोर्ड की स्थापना कहा की गई आंसर है नसीराबाद अजमेर में भारत में वर्दमान में कितनी चावनी मंडल है तो इसका आंसर है 64 आंसर कितना है 64 भारत में वर्दमान में 64 चावनी मंडल है पंचायती रासंस्थाओं और नगरिय संस्थाओं के चुनाव कितने वर्ष बाद होते हैं। इस्तती प्राप्त हैं। इसका आंसर है चोहत्तरवा संवेधान संसोधन। और अनुसूची कौन सी? बार्वी। कौन राज्य सरकार तो था इस्थानिय शाशन के बीज राज्य स्थानिय शाशन के बीच में। तो वो है राज्य वित्य आयोग। राज्य वित्यायोग के गठन का प्राप्धान संवेधान में किस अनुचेद में है? तो राज्य वित्यायोग के गठन का प्राप्धान जो है वो संवेधान के 243 अनुचेद में है और किसकी अंतरगत है? आई की अंतरगत है. ठीक है? next है question 20 देश का पहला नगर निगम कहां इस्थापित हुआ देखिए एक बार आपके एक्जाम में ये question आया हुआ है देश का पहला नगर निगम कहां इस्थापित हुआ तो यह हुआ मदरास में 1687 इस्वी में मदरास में 1687 इस भी में पहला नगर निगम इस्तापित हुआ नेक्स्ट है कुश्चन 21 भारत में नगरिये निकायों के धांचे का स्वरूप कैसा है तो देखिए अब ये प्रस्णों जो है वो बहुत इंपोर्टेंट है क्यों क्योंकि पंचायती विवस्था के अंतगत जो ग्रामीर निकाये हैं उनके धांचे का स्वरूप हमने देखा लंबोवत है ठीक है हमने देखा लंबोवत है और नगरिये निकायों के धांचे का स्वरूप कैसा है शेतिज है इसे हम इस तरीके से बाड़ते हैं, सेतिस बाड़ते हैं, जिसमें सबसे first आता है नगर निगम, second आता है नगरपरशत और third आता है नगर पालिका, लेकिन जब हम ग्राम ile निगायों की बात करते हैं, तो हम क्या देखते हैं? कि देखते हैं कि वह है नीचे से उपर की तरफ या नहीं लंबो बच आता है सबसे नीचे आता है क्या आता है ग्राम पंचायत उसके बाद पंचायत समिती और उसके बाद जिला परिशन भारत में नगरपालिका का कारेकाल कितना होता है भारत में नगरपालिका का कारेकाल देखिए नगरपालिका, नगर निगम, नगर परिशन इनका कारेकाल पांच वर्ष का ही होता है लेकिन अगर आप्शन में इस तरीकी से आ जाए प्रथम बैठक की तिती से 5 वर्ष ये बिल्कुल उप्युक्त आंसर होगा ठीक है कारिकल कितना होता है जो प्रथम बैठक होती है तब से स्टार्ट हो जाता है और 5 वर्ष तक रहता है नगर निगम के अध्यक्ष का कारिकल कितना होता है अब देखिए नगर निगम का कारिकल ने यहाँ पर अध्यक्ष का कारिकल पुछा है तो अध्यक्ष का कारिकल क्या होगा अध्यक्ष का कारिकल होगा कि जिस दिन वो सपत लेते हैं तो सपत ग्रहन की तिती से 5 वर्ष तक क कारेकाल होता है। इससे पहले के कुष्चन में गया था। कि जो नगर पालिका है उसका कारेकाल कितना होता है। तो जब वो सपत ले लेते उस सपद ग्रहर्दिती से 5 वर्ष तक तो प्रश्णों के जो लेंग्वेज है उसको समझने की कोशिश कीजिएगा और फिर अपने सही आंसर को लगाईएगा जिला निर्वाचन अधिकारी के उत्तरदाई का निर्वाहन किसके द्वारा किया जाता है इसका आंसर है जिला कलेक्टर द्वारा यह आपका अंतियम प्रश्ण था और आज आपके 9th क्लास की पॉलिटी पूरी होती है इसी तरीके से 10th क्लास की करेंगे देखिए जोग्रफी जो है वो भी आपकी स्टार्ट होगी लेकिन इतनी जल्दी से वीडियो जो है वो नहीं बन पाते हैं इसी वजए से सर ने अभी थोड़ा सा ब्रेक लिया हुआ है जैसे ही पॉलिटी पूरी होती है जोग्रफी जो है वो आपकी स्टार्ट हो जाएग इसी तरीके से 10th class की 1st chapter के साथ. Thank you.